कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना के छह हजार नौ सौ चौरासी नए मामले आए सामने, कल की तुलना में 20.7% ज्यादा मामले। भारत में अब ओमिक्रॉन के इकसठ केस, ब्रिटेन में फुल स्पीड में संक्रमण, अस्पतालों में इमरजेंसी और जैसे हालात। राहुल गांधी ने लोकसभा में लखीमपुर हिंसा पर गृह राज्य मंत्री अजय टेनी के खिलाफ स्थगन प्रस्ताव दिया। केंद्रीय मंत्री गडकरी से मिले राज्यपाल गुरमीत सिंह, उत्तराखंड में सड़क कनेक्टिविटी को लेकर साझा किया विजन। उत्तराखंड के पूर्व सीएम हरीश रावत का ऐलान, कांग्रेस की सरकार बनने पर 300 दिन में लाएँगे लोकायुक्त। नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तराखंड बुलेटिन की। विधानसभा चुनाव का समय निकट आते ही राजनीतिक दलों में स्टार वॉर शुरू हो गया है। इसमें भाजपा सबसे आगे दिख रही है। 4 दिसंबर को देहरादून में पीएम नरेंद्र मोदी की सफलता के बाद अब कुमाऊं दौरा तय हो गया है। भाजपा से जुड़े जनप्रतिनिधियों ने पहली बार हल्द्वानी में मोदी की सभा रखी है। इसके लिए एक सौ उनचास करोड़ की लागत से बन रहे अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम गौलापार का स्थल निर्धारित है। वैसे ये क्षेत्र भावर का है, जहां से पार्टी कुमाऊं के पर्वतीय क्षेत्र की 20 सीटें साधने की तैयारी है। साथ ही तराई और मैदान की 9 सीटों पर भी निगाहें रहेंगी। अब सियासी गलियारों में चर्चा है कि खेल के इस मैदान से मोदी की सभा में चुनावी खेल का आकर्षण और बढ़ जाएगा। फिलहाल इसकी तैयारी शुरू हो चुकी है। अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में केवल 10,000 सीटें पहले से लगी हैं। उत्तराखंड में पांचवें धाम के रूप में बनने वाले सैन्य धाम के शिलान्यास को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह देहरादून आ रहे हैं। इस दौरान शहीद सम्मान यात्रा का भी समापन होगा। रक्षा मंत्री गुनियाल गांव में सैन्य धाम के भूमि पूजन और शिलान्यास कार्यक्रम में शामिल होने के साथ ही जनसभा को भी संबोधित करेंगे। कार्यक्रम में 204 शहीदों के स्वजन व वीर नारियों को सम्मान किया जाएगा। सैन्य धाम के मुख्य द्वार का नाम सीडीएस स्वर्गीय जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है।
फिल्म अभिनेता रवि किशन ने कहा कि वो उत्तराखंड में गढ़वाली और कुमाऊं फिल्में बनाएंगे। देवभूमि उत्तराखंड उन्हें शूटिंग के लिए खासी पसंद आई है। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री जिस गति से आज आगे बढ़ रही है, उत्तराखंड की फिल्मों को भी बढ़ावा देने के लिए विशेष प्रयास किए जाएंगे। आगे उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह फिल्मों की 70 से 80% शूटिंग होती है, उत्तराखंड में भी इसी तरह होने लगेगी, क्योंकि शूटिंग के लिए बेहतरीन जगहों में से उत्तराखंड भी शामिल है। फिल्मों की अधिक शूटिंग होने से टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा। गोरखपुर से सांसद रवि किशन ने कहा कि विधानसभा चुनाव को लेकर वो शूटिंग के बाद उत्तर प्रदेश जाएंगे और स्टार प्रचारक के तौर पर 3 महीने तक भाजपा का प्रचार करेंगे। इसके बाद वो विशेष रूप से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के प्रचार के लिए उत्तराखंड आएंगे और उनके साथ रहेंगे। तो गढ़वाली कुमाऊं में भी फिल्में बनाने की बात कही है रवि किशन ने। भोजपुरी फिल्मों को वहां पर भी बढ़ावा देने की बात कही है। जिस तरह से उत्तर प्रदेश में शूटिंग बढ़ने लगी है, उसी तरह से उत्तराखंड में भी शूटिंग बढ़ने की बात कही गई है। आपको बता दें कि अब जिस तरह से राजनीति तेज हो गई है, फिल्म हस्तियां भी प्रचार प्रसार में जुट गई हैं और इसी बीच फिल्म अभिनेता रवि किशन ने ये तमाम बातें कही हैं। उन्होंने उत्तराखंड में गढ़वाली और कुमाऊं फिल्में बनाने और देवभूमि उत्तराखंड के लिए अ, शूटिंग के लिए सही जगह बताई है। उन्होंने बताया कि देवभूमि उत्तराखंड रवि किशन को खास पसंद आई है। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री जिस गति से आगे बढ़ रही है, उत्तराखंड की फिल्मों को भी बढ़ावा देने के लिए विशेष प्रयास किए जाएंगे। आगे उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह फिल्मों की 70 से 80% शूटिंग होती है, उत्तराखंड में भी इसी तरह शूटिंग होने लगेगी, क्योंकि शूटिंग के लिए बेहतर जगह में से एक उत्तराखंड भी है। फिल्मों की अधिकतर शूटिंग होने से टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा, रोजगार के अवसर खोलेंगे। गोरखपुर से सांसद रवि किशन ने कहा है कि विधानसभा चुनाव को लेकर वो शूटिंग के बाद उत्तर प्रदेश जाएंगे और स्टार प्रचारक के तौर पर 3 महीने तक भाजपा का प्रचार करेंगे। इसके बाद वो विशेष रूप से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के प्रचार में भी शामिल होंगे, उत्तराखंड आएंगे और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के लिए प्रचार करेंगे और उनके साथ भी नजर आएंगे। वहीं अब खबर पौड़ी गढ़वाल से है, जहां कैबिनेट मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत की कार पलटने से हड़कंप मच गया। बता दें कि मंत्री डॉक्टर धन सिंह देहरादून के एक दिवसीय दौरे से लौट रहे थे। वहीं कार पलटने की वजह भीषण कोहरा बताया जा रहा है। इस हादसे में कैबिनेट मंत्री सहित सभी कार सवारों पर मामूली चोटें आई हैं, जिसके बाद उन्हें अस्पताल भेजा गया। हरिद्वार में आगामी चुनावों को लेकर सभी पार्टियां मैदान में उतर गई हैं। ज्वालापुर विधानसभा की भाजपा पार्टी के लिए भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि भाजपा सरकार में महंगाई और बेरोजगारी का एक खौफनाक रूप देखने को मिल रहा है और हमारे मौजूदा विधायक भाजपा पार्टी 5 साल में एक बार वोट मांगने के लिए आते हैं। अब की बार कांग्रेस की सरकार लाने का काम किया जाएगा।
उत्तराखंड में पिछले कई दिनों से शुष्क बने मौसम का मिजाज फिर बदलने वाला है। ताजा पश्चिमी विक्षोभ के यहां पहुंचने के कारण प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में बारिश और बर्फबारी हो सकती है। इससे प्रदेश भर में तापमान में गिरावट आने के कारण कड़ाके की ठंड पड़ने की आशंका है। इन दिनों शुष्क मौसम के बीच प्रदेश में अधिकतम तापमान सामान्य के करीब बना हुआ है। हालांकि सुबह और शाम को ठिठुरन बढ़ रही है। पहाड़ों में पाला दुश्वारियां कर रहा है और मैदान में हल्का कोहरा छाने लगा है। इस बीच मौसम विज्ञान केंद्र ने मौसम का मिजाज बदलने की आशंका जताई है। मौसम विभाग ने निर्देश मौसम विज्ञान केंद्र के निर्देशक विक्रम सिंह के मुताबिक राजस्थान और हरियाणा की ओर से चक्रवाती हवाओं के साथ ही अरब सागर से ताजा पश्चिमी विक्षोभ बुधवार शाम तक हिमालय क्षेत्रों में पहुंच सकता है। इससे अगले दो से तीन दिन तक उत्तराखंड के ज्यादातर हिस्सों में हल्की बारिश के आसार बन रहे हैं। इसके साथ ही 2500 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी भी हो सकती है। तस्वीरों में देख सकते हैं आप किस तरह से बर्फ गिर रही है पहाड़ी इलाकों पे और अभी मौसम बदलने का और अनुमान जताया जा रहा है पहाड़ी इलाकों में जहां बर्फबारी की आशंका जताई जा रही है, वहीं मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ने के आसार देखे जा रहे हैं। ताजा पश्चिमी विक्षोभ के यहां पहुंचने के कारण प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में बारिश और बर्फबारी हो सकती है। इससे प्रदेश भर में तापमान में गिरावट आने के कारण कड़ाके की ठंड पड़ने की आशंका भी है और इन दिनों शुष्क मौसम के बीच प्रदेश में अधिकतम तापमान सामान्य के करीब बना हुआ है। हालांकि सुबह और शाम में ठिठुरन पड़ रही है। पहाड़ों में पाला दुश्वारियां बढ़ा रहा है। मैदान में हल्का कोहरा छाने से लोगों को दिक्कतें, दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस बीच मौसम विज्ञान केंद्र ने मौसम का मिजाज बदलने की आशंका जताई है। वहीं रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। चंपावत के खटीमा ने डीएफओ पूर्वी तराई वन विभाग संदीप कुमार और एसडीओ खटीमा शिवराज चंद के निर्देश पर गश्त के दौरान रेंज अधिकारी आसरस मनराल की टीम को एक बड़ी सफलता मिली है, जहां उन्होंने एक लोडेड सिंगल बोर की बंदूक और दो अन्य कारतूस के साथ चंचल सिंह नाम के एक शिकारी को धर दबोचा, जिसे वन अधिनियम की धाराओं के तहत जेल भेज दिया गया है। वहीं खटीमा वन विभाग एसडीओ शिवराज चंद्र ने बताया कि घोसी कुआं बीट उत्तरी बनबस में चंचल सिंह नाम का एक शिकारी पकड़ा गया है।
नाम का एक शिकारी घोसी कुआं बीट उत्तरी बनबसा कक्ष संख्या पाँच में कल जो है संदिग्ध अवस्था में बंदूक सहित पकड़ा गया, जिसके साथ कारतूस भी बरामद हुए हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि वो जंग वन्य जंतु का शिकार करने के लिए वहाँ घूम रहा था, जिसको हमारे।
उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।